डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है, Ch 11 है और इस चैप्टर का नाम है MaaKahEkKahani। तो इस चैप्टर को अगर आप लोग पढ़े होंगे तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। ये एक पोएम के रूप में दिया हुआ है और हम लोग इसको बहुत पहले से ही एक स्टोरी के रूप में पढ़ते आ रहे हैं, जहाँ पे गौतम बुद्ध अपने बचपन में सिद्धार्थ के नाम से जाने जाते थे और एक हंस को उन्होंने बचाया था। तो उनका जो चचेरा भाई होता है देवदत्त, उसने हंस को मारा था और उन दोनों में थोड़ी सी झगड़ा हो जाता है। वो जो है हंस को बचाना चाहता है और वो हंस को मार के गिराया था, इसीलिए वो हंस को लेना चाहता है। तो वही चीज़ है यहाँ पे, और उसको कहानी के, कहानी के जगह पे ये पोएम के रूप में, कविता के रूप में दिया हुआ है। और इस कविता के रचयिता हैं मैथिली शरण गुप्त। और मैथिली शरण गुप्त का हम लोग सेवन क्लास में जो है उसका एक उद्बोधन कविता दिया हुआ है। इसके अलावा उनके बहुत सारे कविते हैं, राष्ट्रकवि के रूप में वे जाने जाते हैं। तो हम लोग इस पोएम को पढ़ते हैं और समझते हैं। मैं बतला दूं कि यहाँ पे ये पोएम जो है, ये कविता काफ़ी साधारण लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में दिया हुआ है, तो इसलिए हम लोग इसको आसानी से समझ सकते हैं। और तो और हम लोग इसका स्टोरी पहले से जानते हैं, इसलिए हम इसे आसानी से समझ लेंगे। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। MaaKahEkKahani, बेटा समझ लिया क्या तूने मुझको अपनी नानी, कहती है मुझसे यह चेटी, तू मेरी नानी की बेटी। कह माँ कह लेटी ही लेटी, राजा था या रानी, MaaKahEkKahani। तो यहाँ पे गौतम बुद्ध का जो पुत्र है वो छोटा है और अपनी माँ, जो उसकी माँ का नाम यशोधरा है, तो अपनी माँ से वह कह रहा है कि माँ एक कहानी मुझे सुना दो। सामान्य तौर पे हम लोग जानते हैं कि बच्चे जो सोने के समय में अपने मम्मी पापा या जो भी है उसके सामने, दादा दादी नाना नानी उनसे कहानी सुनाने के लिए कहा करते हैं। तो वैसा ही सिचुएशन है और राहुल जो है अपनी माँ को कहानी सुनाने के लिए कह रहा है कि माँ एक कहानी मुझे सुना दो। तो उसकी माँ क्या कहती है कि बेटा क्या तुमने मुझे अपनी नानी समझ लिया है जो मुझे कहानी सुनाने के लिए कह रहा है। तो बच्चा बहुत चालाक है और, और वो जो है इस तरह से बात को कहता है कि माँ मुझे यह दासी बतलाती है कि तू मेरी नानी तो नहीं लेकिन नानी की बेटी है, तो इसीलिए कहानी आप सुनाइए हमको। और यहाँ पे आपको कहानी जो है आपको बैठकर सुनाने की आवश्यकता नहीं है, आप लेटकर ही, लेटे ही लेटे कहानी मुझे सुनाइए, किसी राजा या रानी की कहानी सुनाइए। तो यहाँ पे उसकी माँ कहानी सुनाना आरंभ करती है। यहाँ पे सुन उपवन में बड़े सवेरे, तात भ्रमण करते थे तेरे, जहाँ सुरभि मनमानी, जहाँ सुरभि मनमानी, हाँ माँ यही कहानी। अब उसकी माँ यहाँ पे कहानी सुना रही है, तो उसके तात मतलब उसके पिता का ही, गौतम बुद्ध का ही कहानी सुना रही है कि उस समय सुबह सुबह तुम्हारे पिताजी सवेरे सवेरे उपवन में मतलब बगीचे में घूमने के लिए जाया करते थे।
और वहाँ पे मंद मंद सुगंधित हवाएं चला करती थी। तो यही कहानी सुनाने के लिए राहुल कह रहा है कि हाँ माँ, यही कहानी मुझे सुनाओ। अब आगे उसकी माँ सुना रही है, वर्ण वर्ण के फूल खिले थे, झलमल कर हिम बिंदु झिले थे, हल्के झोंके हिले मिले थे, लहराता था पानी, लहराता था पानी, हाँ हाँ यही कहानी। अब वहाँ पे उसकी माँ बतला रही है कि वो जो बगीचा है, उपवन है, उसकी सुंदरता को बतला रही है कि वर्ण वर्ण के मतलब अनेक रंगों के वहाँ पे फूल खिले थे। झलमल मतलब जो झिलमिलाते हैं, जैसे जो ओस के जो बूंदे होते हैं सुबह सुबह जो फूलों की पंखुड़ियों पे, घासों पे गिरे हुए रहते हैं और धूप जब लगती है, हल्की धूप लगती है तो वो काफ़ी झिलमिला झिलमिलाहट जैसा वो दिखाई पड़ते हैं। इसीलिए यहाँ पे दिया हुआ हिम बिंदु झिले थे, हल्के झोंके हिले मिले थे, मतलब मंद मंद हवाएं चल रहे थे। लहराता था पानी, और उपवन में वहाँ पे जो पानी का सरोवर था उसका पानी जो है लहरा रहा था, हल्की हल्की जो हवाएं चल रही थी उसकी वजह से लहरा रहा था। तो यहाँ पे कह रहा है हाँ माँ यही कहानी मुझे सुनाओ। और इसके आगे वहाँ पे सुना रही है उसकी माँ कि गाते थे खग कलकल स्वर से, सहसा एक हंस ऊपर से गिरा विद्ध होकर खग सर से, हुई पक्ष की हानि, हुई पक्ष की हानि, करुणा भरी कहानी। अब यहाँ पे आगे सुना रही है कि पंछी अपने स्वर में गा रहे थे, चहचहा रहे थे, लेकिन अचानक क्या होता है, अचानक एक हंस ऊपर से आ गिरता है और हंस जो गिरता है वह तीर से विद्ध, विद्ध मतलब घायल रहता है, तीर लगा हुआ रहता है उसको, तो तीर उस पर लगा हुआ है और घायल हो गया है और वह नीचे गिर जाता है। तो इस तरह से उस पक्षी को नुकसान हुआ, समस्या हुआ उस पक्षी को, और यह कहानी जो है अब करुणा भरी कहानी, दया भरी कहानी बन जाती है। इसके आगे क्या है, चौंक उन्होंने उसे उठाया, नया जन्म सा उसने पाया, इतने में आखेटक आया, लक्ष्य सिद्धि का मानी, लक्ष्य सिद्धि का मानी, कोमल कठिन कहानी। चौंक उस उन्होंने, उन्होंने मतलब गौतम बुद्ध ने चौंक कर, मतलब अचानक से जब उनके पास एक पक्षी घायल होकर गिरा तो वो चौंक पड़े, चौंक पड़े और उन्होंने जब उस तड़पते हुए पक्षी को देखा तो उन्होंने उसको उठा लिया। नया जन्म सा उसने पाया। जब वो पक्षी गौतम बुद्ध के हाथों में आ जाता है तो उसे लगता है कि उसे एक नया जीवन मिल गया। अगर वह आखेटक के हाथ में मतलब शिकारी के हाथ में पड़ जाता तो निश्चित रूप से वो मारा जाता, इसीलिए उसने नया जन्म उसने पाया। इतने में आखेटक आया, अब वहाँ पे शिकारी आ गया। देवदत्त ही था जो उसका चचेरा भाई था और उसने उसको मारा हुआ था, अब वो वहाँ पे आ गया और लक्ष्य सिद्धि का मतलब उसने जो निशाना लगाया वो निशाना बिल्कुल अचूक लगा। इस बात पे उसे अभिमानी मतलब घमंड हो गया कि नहीं, ये जो है मैंने इसे अपने तीर से मारा है।
अब यह कहानी जो है कोमल कठिन कहानी, मतलब एक जो है दया भाव वाला व्यक्ति है और एक यहाँ जो है निर्दयी व्यक्ति है, तो इस तरह की कहानी बन गया। अब आगे यहाँ पे कहानी है, मांगा उसने आहत पक्षी, तेरे तात किंतु थे रक्षी, तब उसने जो था खगभक्षी, हठ करने की ठानी, हठ करने की ठानी, अब बढ़ चली कहानी। अब वह जो है उस पक्षी को जिसको उसने मारा था उसने मांगना शुरू कर दिया। उस घायल पक्षी को बोला कि ये तो मेरा पक्षी है, मुझे दे दो। लेकिन तुम्हारे पिता जो थे वो एक रक्षक के रूप में थे, उस रक, उस पक्षी की रक्षा करने के लिए उन्होंने ठान लिया था। तब उसने जो खगभक्षी मतलब जो पक्षी को खाता था या पक्षी को मारता था, उसने हट करने की मतलब जिद करने की ठान लिया कि नहीं, मैं इस पक्षी को लेकर ही रहूँगा क्योंकि मैंने इसे मारा है। इसी तरह से बुद्ध ने भी ठान लिया कि मैं इस पक्षी की रक्षा करूँगा किसी भी हाल में। अब कहानी बढ़ चली, दोनों ने अपनी अपनी बात पे जिद ठान लिया कि मैं इसकी रक्षा करूँगा और वो जो है वो सोच रहा है कि मैं इस पक्षी को लेकर रहूँगा। अब क्या हुआ, आगे कहानी यहाँ पे है, हुआ विवाद सदय निर्दय में, उभय आग्रही थे सौ विषय में, गई बात तब न्यायालय में, सुनी सभी ने जानी, सुनी सभी ने जानी, व्यापक हुई कहानी। अब जो है विवाद बढ़ गया सदय निर्दय में, मतलब एक व्यक्ति एक दया वाला व्यक्ति है और एक निर्दय व्यक्ति है, दोनों में विवाद बढ़ गया, बातें बढ़ गई। अब दोनों ही अपने अपने विषय को लेकर जिद पे थे कि नहीं मैं ये करके रहूँगा। तो अंत में क्या हुआ, ये बात जो है न्यायालय में गई, राजा के पास। उस समय राजा ही न्याय किया करता था, तो राजा के पास ये बात गई और वहाँ वहाँ जितने भी लोग थे, राज दरबार में बहुत सारे लोग रहते हैं, तो वहाँ पे सब लोगों ने इस बात को सुना, इस कहानी को सुना और ये कहानी जो है व्यापक हुई, मतलब चारों ओर फैल गई, सब लोगों को पता चल गया। अब यहाँ पे कहानी में क्या कह रहा है, राहुल तू निर्णय कर, इसका न्याय पक्ष लेता है किसका। अब उसकी माँ जो है यशोधरा अपने पुत्र राहुल को ही पूछ रही है कि अब तुम ही बतलाओ कि तुम अगर होते तो क्या फैसला लेते, किसके तरफ फैसला लेते। माँ मेरी क्या बानी, मैं सुन रहा कहानी। अब वो छोटा बच्चा जो है वो क्या बोल रहा है कि माँ इसमें मैं क्या बोलूँ, मैं तो कहानी सुन रहा हूँ। कोई निरपराध को मारे तो क्यों ऐन ना उसे उबारे। अब यहाँ माँ उसकी बोल रही है कि कोई निरपराध मतलब निर्दोष जीव को अगर कोई मारता है तो दूसरा उसे क्यों नहीं बचाएगा। रक्षक पर भक्षक को वारे, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। न्याय दया का दानी, और जो दया करता है, दया का दान करता है मतलब दूसरे पर दया भाव दिखाता है, वही न्याय संगत है और वही न्यायपूर्ण है, न्याय उसी को मिलना चाहिए। तो न्याय दया का दानी तूने सुनी कहानी, और इसमें जो है जीत उसी की होती है जो दया भाव जो रक्षक होता है, तो रक्षक का ही जीत होता है। तो इस प्रकार से ये कहानी है, क्या तुमने ये कहानी सुनी? इस तरह से अपने पुत्र को वो कहानी सुनाती है। और यहाँ पे दिया हुआ है, इसके रचयिता हैं मैथिली शरण गुप्त। तो यहाँ पे इस चैप्टर का कविता समाप्त हो जाता है और इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है आइए हम लोग देखते हैं।
सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है जो हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में दिया हुआ है, तो इसको आप लोग ज़रूर पढ़ें, इससे आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों ही स्ट्रांग होगा। और यहाँ पे काफ़ी सारा वर्ड्स दिया हुआ है क्योंकि पोएम में ज़्यादातर वर्ड्स दिया जाता है। और यहाँ पे ये इसका क्वेश्चन है जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, राहुल अपनी माता से किस बात की हठ कर रहा था? तो राहुल अपनी माता से कहानी सुनाने का हठ कर रहा था। तो इसका आंसर जो है जनरली मैं बोल दे रहा हूँ, लेकिन इसका आंसर आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दूसरा नंबर में राहुल की माता ने यह क्यों कहा, बेटा समझ लिया क्या तूने मुझको अपनी नानी। सामान्य तौर पे जैसे कि हम लोग जानते हैं कि उस समय बच्चों को या अभी भी बच्चों को नाना नानी दादा दादी यही लोग कहानी सुनाया करते हैं, इसीलिए उसकी माँ कहती है कि बेटा क्या तूने मुझे अपनी नानी समझ लिया है जो मुझे कहानी कहने के लिए कह रहा है, इसीलिए ये उसकी माँ बोलती है। माता ने राहुल को कौन सी कहानी सुनाई? माता ने राहुल को उसके पिता के बचपन की जो घटना थी उसकी कहानी सुनाई। तो आंसर जो है आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। पक्षी घायल क्यों हो गया था? पक्षी शिकारी के तीर लगने से घायल हो गया था। आंसर आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। कहानी सुनाकर माता ने राहुल से क्या प्रश्न किया? कहानी सुनाकर माता ने राहुल से प्रश्न किया कि तुम अगर होते तो किसका पक्ष लेते। इस कविता से महात्मा बुद्ध के बचपन की किस विशेषता का पता चलता है? तो महात्मा बुद्ध के दया भाव की विशेषता का पता चलता है। इस कविता के रचयिता कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त इस कविता के रचयिता हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में यहाँ पे सरलार्थ लिखने के लिए कहा जा रहा है, मतलब इसका आशय स्पष्ट भावार्थ लिखने के लिए कहा जा रहा है। ये दो पार्ट यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसका आंसर जो है आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। और इसके आगे यहाँ पे भाषा अध्ययन जो कि हिंदी ग्रामर से क्वेश्चन दिया जाता है, तो यहाँ पे आपको दिया गया है इन शब्दों के अर्थ समझकर वाक्यों में प्रयोग करो, तो यहाँ पे इसका आंसर आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप अलग सेंटेंस भी बना सकते हैं। इसके अलावा तो इसका आंसर जो है आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे विलोम शब्द लिखो, तो विलोम शब्द सदैव, सदैव का निर्दय होता है, कोमल का कठोर लिख सकते हैं, सुगंध, सुगंध का दुर्गंध, उसके बाद रक्षक का भक्षक और निरपराध का अपराधी। इस तरह से यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल में इस तरह के अदर सब्जेक्ट्स के भी कई सारे वीडियो आते रहते हैं। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पर चलेंगे।